हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग जैसे भी हो, मुझे क्या ही लेना देना है, मेरा तो काम है वीडियो बनाना, तो बना रहा हूँ। तुम लोग के लेने देने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो लेते देते रहो। मतलब अबे तबीयत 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 जैसी भी हो, अच्छी हो या बुरी हो, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। तबीयत बस ना बोलने से बातों का मतलब बदल जाता है, देख लो यार साला। और लोग कहते हैं मैं डबल मीनिंग बोलता हूँ, मैं डबल मीनिंग नहीं बोलता हूँ, पहले से नहीं सोचा था, ये स्क्रिप्ट नहीं लिख रहा था, माइक ऑन किया साला, इमोशन बदल गए एकदम से, सिर्फ तबीयत हटा दी तो। खैर छोड़ो, जैसे भी हो, अच्छे हो बुरे हो, बिस्तर के अंदर हो बाहर हो, जैसे भी हो, वीडियो सुन लो, comment वमेंट कर दो, लाइक वाइक कर दो, नहीं करना है तो भी कर दो। टारगेट रखते हैं 800 लाइक का। जेन्युइनली जिन जिन लोगों को वीडियो पसंद आ रहे हैं 800 लाइक के ऊपर भी मार देना, बट मिनिमम 800 तो मार ही देना, है ना। ये अपना लो टारगेट है। एंड comment का करते हैं 100 comment का, ओके। तो चलो आते हैं वीडियो पे। पिछला वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग था, हमने देखा था जियो यान फ्लेम रिफाइनिंग में बैठा हुआ होता है। फ्लेम रिफाइनिंग के साथ जॉन को पता है कि टाइम कम है, इसलिए कम टाइम पे जॉन दुगनी मेहनत कर रहा होता है और दे दनादन रिफाइन कर रहा होता है फ्लेम को। दूसरी तरफ अपन लोगों ने देखा था कि जो चांगान को भी होश आ गया था और वो फ्लेम को साइन होता हुआ देखता है, तो समझ जाता है कि जॉन फ्लेम रिफाइन कर रहा है, इसलिए थोड़ा सा उसे बुरा लगता है यार। ऑब्वियसली मैंने रीजन भी दिया था वहाँ पे एक एग्जाम्पल के साथ कि एक ही गर्लफ्रेंड को दो ही लोग पसंद कर लें, दो दोस्त एक लड़की को, तो ऑब्वियसली एक को मिले तो दूसरे को तो बुरा लगता ही है। हालांकि उसे बाद में पता चलता है कि जॉन उसका वेट कर रहा था, उसका बदला लिया, ये किया वो किया। तो प्यार से ज़्यादा कीमती तो ऑब्वियसली यार दोस्ती होती है। प्यार भाड़ में जाए, दोस्ती सबसे पहले। जो यान को वो जो यान के लिए वो गिल्टी फील करता है कि उसने जॉन को लेकर ऐसा कैसे सोच लिया, आखिर क्या उसकी जिसने मारी थी, जो यान ने उसे मारा था। देन अपन लोग वापस सीन देखते हैं जहाँ पे जोएसी और हुनत्यांडी दिखाई देता है, जो सीनियर के साथ बात कर रहे होते हैं कि चलो सीनियर, हर अल्लाह की लंका लग गई है थाउजेंड डेमन पैलेस की। तभी वो कहता है अरे मर गया वो, अभी जो यहाँ पे है वो भगवान है, मतलब अच्छा इंसान है, मैं कोई गंदे बंदे काम नहीं करता ना। जो देखकर वो कहता है अरे यार लंका लगी हुई है, हॉल मास्टर ने बुलाया है। जो कहता है तेरे हॉल मास्टर के चक्कर में ही यहाँ पे हूँ, चूतिया बनाता है सबको, भंड इंसान है, ना खुद की बीवी है, ना खुद की जिंदगी है, ना खुद के रिलेटिव है, सबको जिसके हैं भी उसको भी मार दिया, मैं ना जा रहा, बोल दियो नाराज हूँ मैं। जिसके बाद अपन ने वापस जोयान को देखा था जहाँ पे जोयान फायर लोटस को उसके अंदर रखने लगता है। अबे उसके मतलब क्या बोलते हैं उसको, वो गोल्डन टावर के अंदर, और वहां पे जॉन जो उसे रिफाइन करा था वहां की एनर्जी के साथ काफी इजीली कर पा रहा था। साथ ही वहां सीनियर हुनत्यांडी और जोसी को समझा रहे होते हैं आगे की चीजें, और जॉन ने भी काफी सारी फ्लेम को अब्जॉर्ब कर लिया था, जिसके कारण सी का जो वो था एटमॉस्फेयर वो धीरे धीरे वहां से लाइट खत्म हो गई थी, क्योंकि अब फ्लेम ही नहीं बची थी, जॉन ने अब्जॉर्ब कर ली थी या फिर गोल्डन टावर के अंदर रख दी थी। तो यह एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। हाँ ऑब्वियसली जॉन की पावर भी बढ़ गई थी, ठीक है। तो यह एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। इस लाइट को गायब होता हुआ देखकर सभी लोग काफी एक्साइटेड होते हैं, तो काफी हैरान भी होते हैं कि आखिरकार हुआ क्या। हालांकि जिन आंखों जिन लोगों की आंखों में दर्द हो रहा था उन्हें थोड़ा सा रिलैक्स फील होता है। साथ ही यहाँ पे दिन जैसा जो समुद्र था दस हजार साल से भी ज्यादा टाइम से यहाँ पे था। अचानक अंधेरा हो जाने से सभी लोग थोड़ा सा हैरान थे, क्योंकि वो लोग उस एटमॉस्फेयर से फैमिलियर हो गए थे और इस एटमॉस्फेयर से उन्हें बहुत अजीब लग रहा होता है। हालांकि पैलेस के अंदर खुद एक प्रकार का क्रिस्टल था जो लंबे टाइम से लाइट को ऑब्जर्व कर रहा था और यहाँ पे लाइट को चारों तरफ फैला रहा था, इसीलिए ये जगह अंधेरे में नहीं होती। लेकिन उसके अलावा बाकी जगह इतना अंधेरा था कि आप अपनी उंगलियों को भी नहीं देख सकते थे। जो देखकर सभी लोग तुरंत ही कहते क्या हो रहा है, आखिरकार ये इतना अंधेरा कैसे हो गया, सी सरफेस के अंदर हुआ क्या, मुझे पता नहीं। सभी लोगों की आंखों में और दिमाग में तरह तरह के थॉट और ख्याल होते हैं। तभी एक बंदा कहता है हो सकता है कि नीचे जो लाइटें जल रही थी किसी ने बुझा दी होगी, किसी ने वहां की रोशनी बुझा दी होगी। जो देखकर दूसरा बंदा कहता है बिल्कुल इम्पॉसिबल, वहां का टेम्परेचर इतना ज्यादा है कि वो जिंदा इंसान को जला के राख कर दे, वहां तक कोई जा ही नहीं सकता और उस लाइट को तो कोई अपनी आंखों से देख ही नहीं सकता, तो बुझाया कैसे जा सकता है। दूसरा इस लाइट के मंदा होने के कारण जो शार्क क्वीन होती है वो भी काफी हैरान होती है और हैरान होते हुए कहती है आखिरकार वो बच्चा है कौन, उसने ऐसा कैसे किया, क्या ऐसा सच में हो सकता है कि हार्ट ऑफ फ्लेम नहीं, उसके अंदर इतनी ज्यादा तेज लाइट और इतना ज्यादा तेज टेम्परेचर है, ऐसा कैसे हो सकता है, क्या उसने वास्तव में उसे अब्जॉर्ब कर लिया? अनबिलीवेबल। दूसरा जहां पे जोयान था और ओल्ड मैन था वहां की लाइट भी धीरे धीरे डिम होने लगती है। बूढ़ा आदमी जो कि सेटिस्फाइड होकर फिश पकड़ रहा था और उसके अगल बगल के दो लोग ये देखकर अचानक ही चौंक जाते हैं और अपना सिर उठाकर बाहर की तरफ देखते हैं, ये क्या हुआ। दूसरा ओल्ड मैन भी थोड़ा सा झिझकता है लेकिन उसकी आंखें वापस से शांत हो जाती हैं, लेकिन वो अपनी आंखों को थोड़ा सा सिकोड़ते हुए कहता है अपनी कड़ी आवाज पे, ओ भैंस की टांग, इसने ऐसा कैसे किया, वो क्या कर रहा है। इस लाइट के अचानक से कम हो जाने से ओल्ड मैन की हालत भी काफी ज्यादा पतली हो गई थी। आखिरकार ये जो सी दिन जैसा दिखता था वो 9999 फायर लोटस के कारण था, जो पूरे इसी रियलम को लाइट से ग्लो रखते थे। लेकिन इनके गायब होते ही ऑब्वियसली यहाँ का जो प्लेस था वो भी अंधेरे में डूब गया था और इसकी केवल एक ही पॉसिबिलिटी थी, या तो इसमें से काफी ज्यादा हाई क्वांटिटी में फायर लोटस को अब्जॉर्ब कर लिया गया था, उसके बाद ही ऐसा हो सकता था। ओल्ड मैन तुरंत ही खड़ा होता है और बैरियर के किनारे पर आ जाता है, जहां से खड़ा होकर वो फायर लोटस के सी को देखता है तो वहां पे सब कुछ खाली होता है। वहां पे केवल एक ही फायर लोटस था जो 70 फीट से ज्यादा बड़ा था। साथ ही ये जो फायर लोटस था ये भी धीरे धीरे मंदा होता जा रहा होता, उसकी लाइट गायब होती जा रही थी और उसके गायब होते ही एक फिगर सबके सामने अपीयर होती है जिसकी आंखें खुलती और बंद हो रही होती है और उसकी आंखों से तेज लाइट ग्लो हो रही होती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है old man, what the hell, इस बच्चे ने इतने कम टाइम के अंदर फ्लेम को मास्टर कर लिया, कैसे? साथ ही उसने सभी 9999 फायर लोटस को अब्जॉर्ब कर लिया, क्या ऐसा हो सकता है कि उसने सभी अब्जॉर्ब कर लिए? बूढ़ा आदमी यहाँ पे और बूढ़ा लग रहा होता है, उसे पता था कि फायर लोटस के अंदर कितनी ज्यादा एनर्जी है, उसे रिंग के अंदर भी नहीं रखा जा सकता, यहाँ तक कि एक अच्छे खासे स्टोरेज के अंदर भी उसे सेव नहीं कर सकते, भले ही वो स्पेस रिंग कितनी भी पावरफुल क्यों ना हो और कितने भी अच्छे इंग्रेडिएंट की क्यों ना हो। आखिरकार इतने सारे फायर लोटस की जो पावर थी उसे वो रिंग सप्रेस नहीं कर सकती थी। ये टेम्परेचर किसी भी चीज को मेल्ट कर सकता था यार।
ओल्ड मैन को समझ नहीं आ रहा होता कि यह हो क्या रहा है। उसकी लाइफ का ऐसा लग रहा होता है कि सबसे बड़ा सरप्राइज ये हो गया था। यहाँ मुझे एक चुटकुला याद आ गया, सुना ही देता हूँ। एक बार एक विदेशी आदमी भारत आता है, ठीक है, तो यहाँ पे उसको मिलता है समोसा, काफी लोगों ने सुन रखा होगा। अब वो समोसे को जब लेके जाता है अपने देश तो उस पर काफी एक्सपेरिमेंट करता है कि ये चारों तरफ से बंद है तो इसके अंदर आलू गया कहाँ से। काफी दिनों तक research के बाद उसे समझ नहीं आता कि इस बंद समोसे के अंदर आलू गया कहाँ से, इसलिए वो इस research को छोड़ देता है क्योंकि उसका दिमाग हो चुका था खराब। तभी उसी का जो एक असिस्टेंट था वो भी इंडिया विजिट करके आया था और वो वहां से ले आता है जलेबी और कहता है सर सर आपने देखा इसके अंदर लिक्विड है, मतलब शक्कर का सीरा। जो देखकर वो आदमी तुरंत ही अपना जूता उठाता है और अपने असिस्टेंट को बहुत पीटता है और फिर उससे कहता है साले आज से चार साल पहले मैं समोसा लाया था, मुझे पता नहीं चला कि उसके अंदर आलू कैसे घुसा, तू दूसरा उठा लाया। हालांकि मुझे अच्छे से याद नहीं है, ऐसा ही था कि कुछ और था, बट बाहर में जान दो, अपन आते वापस नोबल पे। हालांकि मैंने फनी वे में एक्सप्लेन नहीं किया वरना जरूर मजा आता, किसी दिन और सुनाऊंगा। और हाँ, जोक में सेंस नहीं होता तो सेंस बिल्कुल मत ढूंढना। इस टाइम पे जॉन की बॉडी का जो ऑरा था, सॉरी मैंने पिछले एपिसोड के टाइटल पे लिख दिया था कि जॉन सेवन स्टार पे ब्रेक थ्रू कर चुका है, सेवन स्टार के क्लोज पहुंच गया था जॉन, अभी ब्रेक थ्रू नहीं हुआ। जॉन यहाँ पे seven six star peak level पर सेवन स्टार के हाफ स्टेप होता है। तभी जॉन को ओल्ड मैन देखते हुए कहता है लड़के तुमने इतने सारे फायर लोटस कहाँ ले गए, वो सब कहाँ गए? जो देखकर जॉन कहता है मेरे पास इन्हें अब्जॉर्ब करने के लिए ज्यादा टाइम नहीं था क्योंकि कंपटीशन एंड होने वाला है, इसलिए मैं इन्हें केवल अपने साथ लेकर जा सकता हूँ और इन्हें धीरे धीरे अब्जॉर्ब कर लूंगा। ऐसा कहते हुए जॉन उन दोनों को ग्रीड उन्हें ग्रीड करता है क्योंकि जॉन ने सारे के सारे फायर लोटस ऑब्वियसली अपने गोल्डन टावर के अंदर रख दिए थे। जो देखकर ओल्ड मैन कहता है क्या क्या तुम्हारे पास वास्तव में कोई ऐसी चीज है जो वास्तव में फायर लोटस को अपने पास रख सकती है? हालांकि मैंने इसके लिए अपना सबसे बेस्ट किया था, लेकिन मैं दस से भी कम फायर लोटस को ही अपने स्पेस रिंग के अंदर रख पाया था। तुमने nine thousand nine hundred ninety nine से ज्यादा फायर लोटस कैसे रख लिए? उसकी आंखें काफी एक्साइटेड होती है, उसे समझ में नहीं आ रहा होता जॉन ने किया क्या और ऐसी कौन सी चीज है जिसके अंदर जॉन ने फायर लोटस रखे। लेकिन ऑब्वियसली जॉन हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है क्योंकि वो गोल्डन टावर के सीक्रेट को यहाँ रिवील नहीं कर सकता था, क्योंकि इस ओल्ड मैन की जो अननोन पावर और अननोन आइडेंटिटी है वो और भी खतरनाक थी, इसलिए जॉन उसे बेवकूफ बनाने के लिए कोई तरीका जल्दी से सोचता है। जॉन तुरंत कहता है सीनियर, और उसके पास जाकर जॉन तुरंत उसे प्रणाम करते हुए कहता है। तभी ओल्ड मैन कहता है ओए प्रणाम राम छोड़, ये बता तूने ऐसा किया कैसे, इतने सारे फायर लोटस। ओल्ड मैन अभी भी उसी चीज पे अटका हुआ होता है, जो देखकर जॉन थोड़ा सा एम्बेरस दिखता है। और जब ओल्ड मैन जॉन को झिझकता हुआ देखता है तो वो थोड़ा सा उदास होता है और कहता है चिंता मत करो, मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि आपने कौन से तरीके का यूज किया। वैसे भी तुम इस फ्लेम के नाइन्थ जनरेशन के गॉड हो, मेरा कोई भी दूसरा थॉट नहीं। ओल्ड मैन जॉन के चिंताओं और टेंशन को समझ चुका होता है, जो देखकर जॉन तुरंत कहता है सीनियर मैं अनसेटिस्फाइड हूँ, लेकिन यहाँ आने से पहले मुझे फ्लेम के बारे में एक स्क्रोल मिला था जिसमें एक मेथड दर्ज था, मैं बस लकी था। केवल यहाँ पे जॉन झूठ ही बोल सकता था, आखिरकार जॉन उसे ये नहीं बता सकता था ना रियलिटी। जो देखकर वो तुरंत कहता ओह क्या ऐसी भी अजीब चीजें हैं? मैंने इसके बारे में कभी नहीं सुना। साला मेरा इतना टाइम बर्बाद हो गया था, मुझे पता होता तो सच में मैं भी उसका यूज करता। ओल्ड मैन थोड़ा सा उलझन में होता है, जो देखकर जॉन हेल्पलेस तरीके से इस्तेमाल करता है, क्योंकि अगर ओल्ड मैन ने फिर से सवाल किया तो जॉन वास्तव में उससे झूठ नहीं बोल पाता। जॉन तुरंत कहता है मैंने इन फायर लोटस को एक स्पेशल एरिया के अंदर रखा है जहाँ केवल मैं ही इंटर कर सकता हूँ। और ओल्ड मैन के सभी एक्साइटेड थॉट को जॉन साइड कर देता है, जो सुनने के बाद ओल्ड मैन जॉन को शक भरी नजरों से देखता है और इसके बाद सोचने के बाद वो अपने हाथ को लहराते हुए कहता है क्योंकि अब सिचुएशन ऐसी है तो मैं तुमसे कोई और सवाल नहीं पूछूंगा। ओल्ड मैन काफी सॉफ्टली जॉन के साथ देखता है। जॉन को भी पता था कि अगर ओल्ड मैन उसके ऊपर प्रेशर डालता तो वो खुद को बचा नहीं पाता, लेकिन अच्छा था कि ओल्ड मैन ने उसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं डाला था। साथ ही अब क्योंकि जॉन ने सारे फायर लोटस को रख लिया था तो यहाँ पे रहने की कोई जरूरत ही नहीं थी। वैसे भी टेन थाउजेंड कॉम्पिटिशन अब एंड होने वाला है, इसलिए उसे लास्ट माउंटेन की तरफ भागना होगा। लेकिन जाने से पहले ऑब्वियसली जॉन ये दो चीजें बिल्कुल भी नहीं भूलेगा कि हुन तियांडी और जो ऐसी दोनों ही लोग यहाँ पर हैं और जॉन कोई भी परेशानी पीछे नहीं छोड़ना चाहता था। तभी ओल्ड मैन भी तुरंत ही कहता है क्योंकि आप फ्लेम सी के सभी लोटस को ले जा रहे हैं तो आपके रहने का यहाँ कोई मतलब नहीं। साथ ही आपके पास यान सन स्क्रॉल तो है ही, जिसमें मेरी पूरी समझ उस फ्लेम को लेकर है। तुम इसे अपने हिसाब से ही समझ सकते हो, यहाँ तक कि तुम इसमें अपने अकॉर्डिंग भी चीजें जोड़ सकते हो और इसे अपग्रेड कर सकते हो। तुम इसे कंप्लीट कर पाते हो और कंप्लीट समझ पाते हो या नहीं, ये तुम्हारे लक पर डिपेंड करेगा। और ऐसा कहते वो जोयान को देख रहे होते हैं, जो देखकर जॉन तुरंत कहता है धन्यवाद सीनियर, क्या आप यहीं पे रहना कंटिन्यू रखना चाहते हैं सीनियर? जॉन को पता था कि ओल्ड मैन यहाँ पे हार्ट फ्लेम के अगले सक्सेसर का वेट कर रहा था और क्योंकि जॉन अब पहले ही सामने आ चुका था तो ओल्ड मैन का मिशन पूरा हो चुका था, तो अब वो ऑब्वियसली इस चीज से जा सकता था। जो देखकर ओल्ड मैन तुरंत कहता है वास्तव में यह ग्रीन लोटस वो भी एक फायर लोटस ही था, लेकिन इसे मैंने इस तरीके से अपग्रेड कर दिया है। क्या तुम इस फायर लोटस को मेरे पास ही छोड़ सकते हो? मैं यहीं पे रहकर अपनी लाइफ को जीना चाहता हूँ। ओल्ड मैन की बात को सुनकर जॉन काफी कंफ्यूज होता है। जॉन को पता था कि ओल्ड मैन ने इस लिटिल बर्ड को क्रिएट करने के लिए काफी ज्यादा एनर्जी और पावर को खर्च किया है। यानी समझे यहाँ पे कुल टेन थाउजेंड फायर लोटस थे, जिसमें nine hundred nine, nine thousand nine hundred ninety nine fire lotus John के पास है। एक को इसने अपने घर के तौर पर चेंज कर लिया है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है जूनियर का मतलब ये नहीं था सीनियर, ये फायर लोटस ऑब्वियसली सीनियर का ही होगा, लेकिन इसका मतलब सिर्फ ये था कि अगर आप इस अकेले सी में रहेंगे तो काफी अकेलापन महसूस करेंगे। जॉन तुरंत ही ओल्ड मैन को समझाता है कि कहीं उन्होंने गलत मतलब ना समझ लिया हो। जॉन यहाँ से इस फायर लोटस को दूर नहीं लेके जाना चाहता था। जो देखकर ओल्ड मैन कहता है अकेलापन, अगर आपका कोई रिलेटिव या कोई फ्रेंड ना हो तो चाहे आप कहीं भी हो आप हमेशा ही अकेलापन महसूस करेंगे, इसीलिए मेरे लिए यही रहना बेहतर है, कम से कम कोई फाइट तो नहीं होगी। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है सीनियर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो तो क्या आप जूनियर के साथ उसके वर्ल्ड में चलना चाहेंगे? वहाँ पहाड़ नदियाँ सुंदर हैं और वो किसी के लिए भी अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए एक अच्छा प्लेस है। बेशक यहाँ पे जॉन के खुद के भी सेल्फिश थॉट थे, क्योंकि कोई इतना पावरफुल पर्सन उसके साथ डाउडी कॉन्टिनेंट और डुकी कॉन्टिनेंट में चलेगा तो क्लेन और कॉन्टिनेंट की पावर भी तेजी से बढ़ेगी और सिक्योरिटी भी। जो देखकर ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है मैं आपकी काइंडनेस को समझता हूँ, लेकिन जब तक टेन थाउजेंड डेमन पैलेस मौजूद है मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। जो सुनकर जॉन कंफ्यूज हो जाता है और तुरंत ही कहता है क्या सीनियर को टेन थाउजेंड डेमन पैलेस से कोई शिकायत है? जो सुनकर ओल्ड मैन जवाब देने से पहले कुछ देर तक चुप रहता है और फिर कहता है नफरत के बारे में तो मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन टेन थाउजेंड डेमन पैलेस मुझे वाइट सी में रहने की इजाज़त नहीं देगा, इसीलिए सुरक्षा के लिए मुझे यहीं पर रहना होगा। साथ ही आप भी जानते हैं कि हर कोई डेथ से डरता है, मैं भी कोई अपवाद नहीं हूँ और वैसे ही मैं आराम से जी रहा हूँ और वैसे ही मैंने इस रिवर के अंदर से अब तक एक भी मछली नहीं पकड़ी, इसलिए जल्दी की कोई जरूरत नहीं, मुझे पहले से मछली पकड़ने दो। ऐसा नहीं था कि किसी पावरफुल पर्सन को अपनी मौत का डर नहीं था, हर किसी को मौत का डर होता है, चाहे वो कितना भी पावरफुल क्यों ना हो। इसलिए जॉन कहता है क्योंकि सीनियर ने जो कहा वो बिल्कुल सच है, इसलिए मैं उनके ऊपर ज़्यादा जोर नहीं दूंगा। मेरे पास एक और चीज़ है जिसे जाने से पहले मैं निपटना चाहता हूँ, मुझे उम्मीद है कि सीनियर इसे पूरा कर सकते हैं। और जॉन हाथ जोड़कर उन्हें ग्रीट करता है, जो देखकर ओल्ड मैन कहता है क्योंकि तुम्हें उनसे नफरत है और वो तुम दोनों एनिमी हो तो तुम दोनों जो चाहो वो कर सकते हो, लेकिन मुझे कुछ चाहिए। जो देखकर जॉन कहता है सीनियर आप बेझिझक मुझे बता सकते हैं, मैं इस बात के लिए बिल्कुल भी मना नहीं करूंगा जब तक ये मेरी स्ट्रेंथ के भीतर है। आप जो कुछ भी चाहेंगे मैं आपके लिए ला कर दूंगा। जो देखकर ओल्ड मैन कहता है ये आपके लिए कोई भी कठिन चीज नहीं है, ये बहुत ईजी है क्योंकि आपकी उन दोनों के साथ दुश्मनी है, तो इसका मतलब है कि आपके टेन थाउजेंड डेमन पैलेस के साथ भी अच्छे संबंध नहीं होंगे। हालांकि मेरा उनके साथ एक लंबा रिश्ता है और मेरे अंदर एक काफ़ी लॉन्ग डिजायर है, लेकिन मुझे कभी मौका नहीं मिला और अब तो और भी ज़्यादा कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो अगर आप मुझसे वादा करते हो तो ये मेरे लिए एक बड़ी ब्लेसिंग हो सकती है और मैं आपको इसके बदले एक आशीर्वाद दे सकता हूँ। ओल्ड मैन की बात को सुनकर जॉन तुरंत ही अपनी भौहें चढ़ाता है कि ओल्ड मैन अब उसे कौन सी शर्त रखना चाहता है और उसे क्या देना चाहता है। साथ ही अगर वो कुछ देना चाहता है तो वो नॉर्मल चीज़ नहीं होगी और उसके बदले अगर वो कुछ करने के लिए कहना चाहता है तो वो भी कोई आसान काम नहीं होगा। जॉन तुरंत कहता है अगर ये मेरी स्ट्रेंथ के अंदर है मैं बिल्कुल भी इसे नहीं टालूंगा। जॉन ऑब्वियसली आसानी से कोई भी प्रॉमिस करने की हिम्मत नहीं करता था, इसलिए जॉन थोड़ा सा एम्बेरस भी होता है। जो देखकर ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है ये ठीक है, अगर आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते तब कोई बात नहीं, लेकिन जब तक आप एग्री हैं मेरे लिए पहले ही काफी बड़ी बात होगी। और ऐसा कहते हुए वो जॉन को काफी उम्मीद से देख रहे होते हैं, जो देखकर जॉन के मन में एक अननोन सी फीलिंग आती है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है सीनियर आखिरकार क्या बात है। और जॉन थोड़ा सा स्माइल करता है, जो देखकर ओल्ड मैन कहता है तुम्हें किसी को मारना है। और ऐसा कहते हुए वो एक काइंड स्माइल के साथ जॉन को देखता है और उसका ऑरा हल्का सा वाइल्ड होता है और इस हल्के से वाइल्ड ऑरे के साथ ही जॉन के रोंगटे खड़े हो गए थे। सोचो बंदा कैसा होगा, क्योंकि जॉन ने एक किलिंग इंटेंट ऑरा फील किया था जो कि बिल्कुल भी कम नहीं किया जा सकता था, ना ही सप्रेस। ऐसा लग रहा था ये ऑरा जैसे हजारों सालों से खून से सने हुए किसी इंसान का ऑरा हो, जबकि ओल्ड मैन का केवल ये ऑरे का एक क्लस्टर था जो जो यान के ऑरे से भी हजार गुना खतरनाक था, जिससे उम्मीद करना ही मुश्किल था कि यह काइंड जैसा दिखने वाला पर्सन अपने टाइम पे कितना क्रूअल होगा, जिसका ऑरा इतना क्रूअल है। हालांकि जॉन को इसने काफी प्योर फील कराया था, इसलिए जॉन को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था। जॉन तुरंत ही कहता है क्या मैं उसके बारे में जान सकता हूँ? जो देखकर ओल्ड मैन सिर हिलाते हुए तुरंत ही कहता है आपकी प्रेजेंट टाइम की पावर को देखते हुए आप उसके लिए एक जर्नल तक के बराबर नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि आपका फ्यूचर एक ब्राइट फ्यूचर हो सकता है। हालांकि आप अभी अनबीटेबल है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं छोटे साथी कि आप फ्यूचर में भी अनबीटेबल होंगे, लेकिन मुझे आप पर विश्वास है। और ऐसा कहते ओल्ड मैन फुल कॉन्फिडेंस के साथ जॉन को देख रहा होता है। इतना कॉन्फिडेंस जॉन को खुद के ऊपर नहीं था जितना ओल्ड मैन को उसके ऊपर था, जिससे जॉन पूरी तरीके से कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि जॉन अभी भी अपने फ्यूचर के बारे में ही सोच रहा था कि आखिरकार कैसे क्या करेगा, और ओल्ड मैन ने इतना भरोसा जता दिया था, इसलिए जॉन एम्बेरस होकर हंसते हुए दो बार खांसता है और तुरंत ही कहता है तारीफ के लिए <clears throat> बहुत बहुत धन्यवाद सीनियर। तभी ओल्ड मैन कहता है आप उस पर्सन को अभी नहीं जानते, लेकिन फ्यूचर में आप उसे निश्चित तौर पर जान जाएंगे। वो है टेन थाउजेंड डेमन हॉल का हॉल मास्टर। जहां तक उसके नाम की बात है मुझे भी नहीं पता, लेकिन वो है टेन थाउजेंड डेमन पैलेस का मास्टर। आपको उसके बारे में फ्यूचर में जरूर पता चलेगा। वो वही पर्सन है जिसे मैं मारना चाहता हूँ। ओल्ड मैन की बात को सुनकर तो जॉन के रोंगटे खड़े हो गए होते हैं। जॉन तुरंत कहता है टेन थाउजेंड डेमन पैलेस का मास्टर सीनियर, क्या आप मुझसे मजाक कर रहे हैं? Senior ten thousand demon palace के मास्टर के पास पता नहीं किस तरीके की पावर होगी। जॉन उस पावर के बारे में सोच भी नहीं सकता था। जो देखा ओल्ड मैन तुरंत कहता है किस तरीके की पावर इसके बारे में तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन उसने मुझे केवल अपने एक अटैक के साथ ही हरा दिया था, इसलिए उसे फाइटिंग गॉड के ऊपर होना चाहिए। जो सुनकर तो जॉन बेहोश हो जाता है कि क्या फाइटिंग गॉड के भी ऊपर कुछ होता है? आखिरकार फाइटिंग गॉड से ऊंचा कौन होगा? जॉन यहाँ पे रोना चाहता था कि साला डाउ डी पे पहुंचा था तो सोचा था यही पावरफुल लेवल होगा, डाउ मॉर्टल मिल गया, लगा डाउ इमॉर्टल ही ऊपर होगा, फाइटिंग गॉड मिल गया, साला फाइटिंग गॉड सोचा सबसे पावरफुल होगा, तो इसके आगे का भी लेवल है क्या? इसका कोई एंडिंग वेंडिंग पॉइंट है या नहीं? जॉन खुद से ही कहता है ऐसा लगता है बेटा कल्टीवेशन का कोई एंड नहीं, जब तक तू जिंदा है कल्टीवेशन करता रहे। जॉन तुरंत कहता है सीनियर क्या आप मजाक कर रहे हैं? Six star fighting immortal level तक पहुंचना मेरे लिए बहुत कठिन था। जहां तक फाइटिंग गॉड की बात है मुझे नहीं पता मैं कब तक पहुंचूंगा। जहां तक उसके आगे की बात है मुझे नहीं पता ये पॉसिबल है या नहीं, और अगर वो मुझे मारना चाहता है तो उसके लिए ये चींटी को दबा देने जितना आसान होगा। जो सुनकर मैं सीरियस होकर जॉन की तरफ अपना सिर हिलाते हुए तुरंत ही कहता है तुम गलत हो, अगर इमॉर्टल गॉड तुम्हें मारना चाहता है तो ये चींटी को चढ़ने से भी ज्यादा आसान है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है फिर सीनियर जूनियर अपनी इस पावर के साथ एक स्ट्रॉन्ग पर्सन के उस लेवल तक कैसे पहुंच सकता है? जो देखकर सीनियर तुरंत ही कहता है मैंने कहा आपका फ्यूचर ब्राइट है, मैं कब कह रहा हूँ कि आपको अभी लड़ना है, और आप किस बात से डरते हैं? लोगों के पास हमेशा ही अपने रीजन्स और अपने टारगेट होते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप आगे चलकर पावरफुल होंगे। और ऐसा कहते हुए स्माइल करते हैं, जबकि जॉन तो उदास और हेल्पलेस होता है, उसे खुद से ही उम्मीद नहीं थी कि वो वास्तव में उस लेवल तक पहुंच पाएगा। उनकी बात को सुनकर जॉन कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं करता, क्योंकि इमॉर्टल गॉड से लड़ने की पावर अभी भी जॉन के पास नहीं थी। यानी एम्परर इमॉर्टल, आखिरकार एम्परर इमॉर्टल लेवल का जो बंदा था वो पहले ही काफी पावरफुल था, और जॉन चाहे कितनी भी पावरफुल कल्टीवेशन कर ले वो इतनी जल्दी एम्परर इमॉर्टल लेवल तक नहीं पहुंच सकता था। जॉन तुरंत कहता है शायद मुझे और लॉन्ग तक वेट करना होगा। जो देखकर ओल्ड मैन कहता है कैसा रहेगा अगर तुम एग्री होते हो तो मैं तुम्हें एक ग्रेट ब्लेसिंग दे सकता हूँ जो तुम्हें एक झटके में एट स्टार डाउ मॉर्टल तक पहुंचने की इजाजत दे सकती है। बेशक इसके लिए आपको पर्याप्त टैलेंटेड होना चाहिए, बस आपको सिर हिलाने की जरूरत है और ये ग्रेट लक तुम्हारा होगा। ओल्ड मैन की बात को सुनकर जॉन की आंखें साइन होने लगती है और बिना किसी हिचकिचाहट के जॉन अपना सिर हिला देता है। सीनियर मैं एग्री हूँ, चलो लक दिखाओ। और इस्तेमाल करते ओल्ड मैन की तरफ देखता है, जो देखकर ओल्ड मैन बिल्कुल भी संकोच नहीं करता। साथ ही उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन इतनी जल्दी एग्री हो जाएगा, इसलिए वो भी हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है और तुरंत ही कहता है ठीक है मेरे साथ आओ। क्या तुम जानते हो कि फ्लेम हार्ट के अंदर एक अजीब चीज है जिसे फ्लेम एसेंस कहा जाता है?
जो सुनकर जॉन तुरंत ही चौंक जाता है। फ्लेम एसेंस का नाम सुनकर जॉन अचानक याद करता है कि ये उसने कहाँ सुना था और जॉन को अचानक ही हुआ बूयू याद आता है, जिसके लिए जॉन फ्लेम एसेंस पाना चाहता था ताकि वो उसकी बॉडी की पॉइजन और फायर पॉइजन को कम कर सके। जॉन तुरंत कहता है, मैंने इसके बारे में सुना है, कैसा हो सकता है कि सीनियर ने जिस चीज के बारे में कहा वो ग्रेट चीज इस फ्लेम का एसेंस हो। जो सुनकर ओल्ड मैन तुरंत ही हिलाते हुए कहता है और कहता है कि जब फ्लेम एसेंस पर्सन को तभी मिलेगा जब फ्लेम हार्ट नेक्स्ट सक्सेसर को चूज कर लेगी, लेकिन फ्लेम एसेंस कोई ऐसी चीज नहीं जिसे नॉर्मल लोग अब्जॉर्ब कर पाए, भले ही आपको इनहेरिटेंस मिल गया हो फ्लेम ऑफ हार्ट का, लेकिन इन दोनों का एक दूसरे से कोई रिलेशन नहीं। ये एक बहुत पावरफुल पॉइजन भी है। जो सुनकर जॉन चुप हो जाता है। वो ये जानता था कि लक के साथ साथ खतरा तो हमेशा ही होता है, लेकिन फ्लेम एसेंस की जॉन को बहुत जरूरत थी, इसलिए जॉन तुरंत कहता है, सीनियर आपने जिस फ्लेम एसेंस की बात की वो कहाँ पर है? जो सुनकर ओल्ड मैन स्माइल करता है और तुरंत कहता है, आपको इसके बारे में सावधानी से सोचना चाहिए, इसे पाना उतना ईजी नहीं जितना आप सोचते हैं कि आपकी बॉडी इसे बर्दाश्त कर पाएगी और कहीं आप ब्लास्ट तो नहीं हो जाएंगे, आप मर भी सकते हैं और आपकी सारी मेहनत बर्बाद हो सकती है। ओल्ड मैन काफी सीरियसली ऐसा कह रहा होता है, जो सुनकर जॉन भी सीरियस हो जाता है और तुरंत कहता है, सीनियर क्या मैं इस फ्लेम एसेंस को ले जा सकता हूँ? मेरे एक फ्रेंड की जान बचाने के लिए फ्लेम एसेंस की जरूरत है। जो सुनकर ओल्ड मैन हैरान होते हुए कहता है, क्या आप फ्लेम एसेंस छीनना चाहते हैं? जो सुनकर जॉन से हिलाता है, उसे नहीं पता था कि ओल्ड मैन उसे ले जाने के लिए एग्री हो गया नहीं। तभी ओल्ड मैन तुरंत कहता है, आप इसे बेशक दूर ले जा सकते हैं, लेकिन तभी जब आपके पास इसे ले जाने की ताकत हो, क्योंकि फ्लेम एसेंस को मेरे अकॉर्डिंग कहीं भी कंडेंस नहीं किया जा सकता। जो सुनकर तो जॉन खुश हो जाता है कि गोल्डन टावर के अंदर तो सब कुछ रखा जा सकता है, इसलिए गोल्डन टावर के अंदर रखना कोई बुरा थॉट नहीं होगा। जॉन तुरंत कहता है, सीनियर हो सकता है कि मैं इसे ट्राई कर पाऊं। जॉन तो यहाँ फुल कॉन्फिडेंट होता है, जो सुनकर ओल्ड मैन भी हैरान होता है। हालांकि उसने पहले से ही जॉन से प्रॉमिस किया था, इसीलिए वो पीछे भी नहीं हट सकता था। वो सिर हिलाता है और जॉन की बात से एग्री होते हुए तुरंत कहता है, ठीक है तो फिर मेरे साथ चलो, और जॉन तुरंत उसके पीछे पीछे चलने लगता है। ओल्ड मैन के साथ आगे बढ़ते हुए जॉन एक चीज तो समझ गया था कि फ्लेम एसेंस यहाँ पर नहीं है। तभी ओल्ड मैन जॉन को नीचे की तरफ लेकर जाता है और जॉन थोड़ा सा चौंक जाता है क्योंकि यह पहले से ही सी सरफेस के नीचे था और नीचे काफी सारी चट्टानें थी जहाँ पे फ्लेम लोटस का कोई सी नहीं होता बल्कि एक डार्क धब्बा होता है। ओल्ड मैन अभी भी नीचे की तरफ जा ही रहा होता है और जॉन उसके साथ तब तक नीचे तक जाता है जब तक कि उसके पैर चट्टानों को नहीं छू जाते। जिसके बाद ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है, मैं वास्तव में क्यूरियस हूँ कि तुम इतने सारे फायर लोटस को कैसे अब्जॉर्ब कर पाते हो और कहाँ रख पाते हो। आखिरकार जॉन के फायर लोटस को अब्जॉर्ब करने से पहले या रखने से पहले ये जगह पूरी तरीके से ग्लो हो रही थी और इतने सारे फायर लोटस के सामने ये जगह भी नहीं देखी जा सकती थी, लेकिन वास्तव में अब सी सरफेस दिखाई देने लगा था। ओल्ड मैन लगभग सौ फीट तक नीचे की तरफ जाता है और उसके बाद वो रुक जाता है और जॉन की तरफ देखता है। यहाँ जॉन भी रुक गया था और चारों तरफ देखता है, लेकिन यहाँ कुछ भी अजीब नहीं था। तभी ओल्ड मैन कहता है, जूनियर मेरे पास आओ और अपने हाथ को मेरे कंधे पर रखो। ओल्ड मैन की बात को सुनकर जॉन शौक होता है, लेकिन वैसा ही करता है। जॉन ध्यान से इसके बारे में सोचता है, उसे पता था कि वो ओल्ड मैन जितना स्ट्रांग नहीं है और अगर ओल्ड मैन उसे मारना चाहता तो एक थॉट के साथ मार सकता था, इसलिए वास्तव ओल्ड मैन के कोई भी बुरे थॉट उसको लेकर नहीं है। इसलिए जॉन अपनी हथेली को ओल्ड मैन के कंधे पर रख देता है। तभी जॉन को फील होता है अपनी हार्ट बीट का बढ़ना। उसे फील होता है कि एक पावरफुल पावर उसे अपनी तरफ खींच रही है, जो देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ जाती हैं। जो देखकर ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है तैयार हो जाओ, लेट्स गो। और उसके मुंह पे एक काइंड स्माइल होती है। साथ ही इस टाइम पे ये लोगों को काफी डरावना एहसास दे रही होती है। और इससे पहले कि जॉन कुछ कह पाता कि उसके पैरों के नीचे चट्टानें गायब हो जाती हैं और जॉन की पूरी बॉडी सुन्न हो जाती है और जो यार नीचे की तरफ जाने लगता है। उसके कानों में केवल पत्थर के टूटने की आवाज सुनी जा सकती थी। जॉन अपने पैरों के नीचे देखता है, वो केवल चट्टानों को टूटता हुआ देख सकता था। साथ ही यहाँ पे कोई भी सी वाटर नहीं होता और लगभग आधी धूप बत्ती के जलने तक यह सीन होता है, जिसके बाद स्पेस धीमा हो जाता है और एक क्रैक ओपन होता है जिससे एक चमकदार लाइट ग्लो होती है। लेकिन जॉन की आंखें इस लाइट से बिल्कुल भी परेशान नहीं होती। अगर ये पहले होता तो हो सकता है जॉन अंधा हो जाता। उसके सामने किसी ने एक बार फिर से जॉन को चौंका दिया होता है। जॉन ने देखा तो उसके सामने एक काफी बड़ी खुली जगह है। ये जगह पूरी तरीके से चमकदार खजानों से भरी हुई है। ऐसे ऐसे खजाने और ट्रेजर जो जॉन ने कभी भी नहीं देखे थे। तभी एक आवाज आती है, ट्रेजर पवेलियन में आपका स्वागत है। और ओल्ड मैन काफी सेटिस्फाइड तरीके से जॉन की तरफ देखता है। तभी जॉन चारों तरफ के ट्रेजर्स को देखता है, जहाँ पे काफी सारे मैजिकल वेपन होते हैं जो जॉन ने पहले कभी नहीं देखे थे। जॉन के हैरान इंप्रेशन को देखकर ओल्ड मैन काफी प्राउड फील करता है और एक सेटिस्फाइड स्माइल के साथ कहता है, तुम चाहे जैसे इन्हें देख सकते हो, लेकिन इसे छूना नहीं, क्योंकि मुझे भी याद नहीं कि इनमें से कौन सा पॉइजनस है। अगर तुम्हें पॉइजन से डर नहीं लगता तो बेशक तुम इन्हें छू सकते हो। और इतना कहने के बाद ओल्ड मैन सेंटर की तरफ चला जाता है, जहां पे सेंटर स्क्वायर के अंदर एनर्जी काफी पावरफुल लग रही होती है। जॉन या ओल्ड मैन की बात को सुनकर काफी अलर्ट हो गया होता है। उसे समझ में आ गया था कि इसे ना छूना ही बेहतर होगा। वो ओल्ड मैन को तुरंत ही फॉलो करने लगता है। जॉन ने देखा था कि इस स्क्वायर के अंदर कुछ एनर्जी बॉडी भी घूम रहे हैं, जो कि एक बड़ी सी फॉर्मेशन से जुड़े हुए हैं। जॉन जब इन्हें ध्यान से गिनता है तो पाता है कि आठ एनर्जी बॉडीज यहाँ पर हैं। तभी ओल्ड मैन कहता है यहाँ पे आठ फ्लेम सोर्स हैं, हार्ट ऑफ फ्लेम के एट जनरेशन तक के अब तक के फ्लेम सोर्स। जो सुनकर जॉन तुरंत ही चौंक जाता है, क्या आठ जनरेशन के, यानी मैं नाइन्थ जनरेशन से हूँ, तो क्या इसका मतलब ये नहीं है कि मुझसे पहले किसी ने भी सीनियर के फ्लेम एसेंस को छूने की हिम्मत नहीं की? जॉन यहाँ पे हैरान होता है और ओल्ड मैन भी एक स्माइल पास करता है और तुरंत कहता है नहीं, भला ऐसी रेयर चीज के लिए कौन लालची नहीं होगा। और इसके अलावा फ्लेम हार्ट की ये अपनी चीज है जो उसकी अपनी पावर और फ्लेम हार्ट की पावर को काफी बढ़ा सकती है, लेकिन ये बेहद खतरनाक भी है। फ्लेम हार्ट के हर मास्टर ने इसे आजमाया, यहाँ तक कि मैंने भी इसे अब्जॉर्ब करने की कोशिश की, लेकिन रिजल्ट ऑब्वियसली अनसक्सेसफुल रहा। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है क्या आपने इसे ट्राई किया था, क्या मैं इसे ट्राई कर सकता हूँ? जो सुनकर ओल्ड मैन तुरंत कहता है आप कर सकते हैं, लेकिन केवल तभी जब आपको मेरी मदद की जरूरत हो। साथ ही पहली जनरेशन के जो एंसेस्टर थे उनकी डेथ फ्लेम सोर्स को अब्जॉर्ब करते हुए ही हुई थी। यहाँ फ्लेम सोर्स के एट सोर्स हैं, लेकिन आपकी ताकत के साथ आप केवल एक को ही आजमा सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि पहली जनरेशन का जो फ्लेम सोर्स है वो सबसे पावरफुल है। मैं केवल एक बार आपकी मदद कर सकता हूं। जहां तक ऑप्शन का सवाल है आप खुद चूज कर सकते हैं कि आपको कौन सा चाहिए। ओल्ड मैन की बात को सुनकर जॉन गहरी सोच में पड़ जाता है और तुरंत ही कहता है सीनियर कौन सी जनरेशन सबसे वीक है, क्योंकि अगर पहली जनरेशन के एंसेस्टर फ्लेम एसेंस के नीचे मर गए तो जॉन इतना भी इडियट नहीं था कि पहली जनरेशन के एसेंस को चूज करेगा और अपनी जान दे देगा।
जॉन की बात को सुनकर ओल्ड मैन दो बार खांसता है और तुरंत ही रुक कर बोलते हुए कहता, मुझे ऐसा कहते हुए थोड़ा सा एम्बेरस फील हो रहा है। वैसे मुझे लगता है कि मैं काफ़ी टैलेंटेड हूँ, लेकिन वो क्या है कि एशियन टाइम के जो एंसेस्टर थे वो मेरे कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा टैलेंटेड थे। वो क्या है कि उस टाइम की जो इमोर्टल एनर्जी और कोई थी वो काफ़ी स्ट्रांग थी, तो उनके कंपैरिजन में मैं थोड़ा सा वीक था, इसीलिए मैं वो जो देखकर जॉन तुरंत कहता, मैं आपको ही चूज करूंगा। जो सुनकर ओल्ड मैन कहता है ये हुई ना बात, अगर तुम मेरे एसेंस को चूज करते हो तो तुम्हारी ताकत कम से कम एट स्टार या फिर नाइन स्टार डाउजियान लेवल तक पहुंच सकती है। यहाँ पे ओल्ड मैन जो यान के दिमाग में उसकी रिपुटेशन को कम नहीं होने देना चाहता था, इसीलिए वो जॉन को ऐसे बताता है कि सीधा दो स्टार ब्रेक थ्रू कर लेगा भाई तू। हालांकि आने वाले फ्यूचर में जॉन पूरी की पूरी भी अब्जॉर्ब करेगा, चिंता मत करो। जॉन आगे बढ़कर तुरंत ही एट एनर्जी ग्रुप को देखता है, जो यान यहाँ पे ऑब्वियसली सोच रहा था कि इसे वो सेव करेगा गोल्डन टावर के अंदर, लेकिन ये ओल्ड झान का डिसीजन होगा। साथ ही जान इन एट्थ एनर्जी बॉडीज के अंदर काफी अजीब एनर्जी को फील कर सकता था, जिसमें कुछ मिस्टीरियस एनर्जी भी थी, जैसे जॉन का हाथ और बॉडी कांपने लगती है। जो सुनकर ओल्ड मैन तुरंत कहता है फ्लेम एसेंस हार्ट द्वारा, फ्लेम ऑफ हार्ट द्वारा इकट्ठा किया गया एसेंस है, जो ह्यूमन बॉडी के एसेंस में बिल्कुल ब्लड के जैसा ही है, बहुत ही पावरफुल। केवल जब जनरेशन चेंज होती है तो फ्लेम एसेंस फ्लेम हार्ट से अलग हो जाता है। साथ ही फ्लेम हार्ट को कैरी करने वाला पर्सन जितना स्ट्रांग होगा, फ्लेम एसेंस भी उतना ही स्ट्रांग होगा और उसे अब्जॉर्ब करने वाला भी उतना ही स्ट्रांग होगा। हालांकि जो यान एक को टच करने ही वाला होता है कि तभी ओल्ड झान की आवाज आती है, अबे बेवकूफ इंसान, अगर चूज कर ही रहा है तो सबसे स्ट्रांग वाले को कर, क्योंकि अगर तू एक ही एक्सेप्ट कर सकता है तो स्ट्रांग वाले को रखते हैं ना। जो सुनकर जॉन हैरान हो जाता है और तुरंत कहता है फ्लेम एसेंस बहुत खतरे वाला है। ओल्ड जान क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं इसे अब्जॉर्ब कर पाऊंगा? अरे मेरे को नहीं बनना अभी छोटी सी उम्र में। जॉन यहाँ काफी चौंक गया होता है, उसे उम्मीद नहीं थी कि ओल्ड मैन ऐसा कुछ कहेगा। जो सुनकर ओल्ड जान तुरंत कहता है देख भाई, जहां तक फर्स्ट जनरेशन के एंसेस्टर के फ्लेम सोर्स की बात है, ऑब्वियसली अगर तू इसे चूज करता है या फिर दूसरे इसे चूज करते हैं तो अपनी पावर के साथ तुम बिल्कुल भी इसे ट्राई नहीं कर सकते। हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि तुम मर जाओगे। लेकिन अगर तुम इसे चूज करते हो और अब्जॉर्ब करते हो तो हंड्रेड परसेंट तो नहीं, पर मुझे यकीन है कि मैं तुम्हारी जान बचा सकता हूँ। जॉन को झिझकते हुए देखकर ओल्ड मैन तुरंत कहता है, चूतिया इंसान, अपनी पावर को मत भूल, तेरे पास डिवोरिंग फिंगर है, गोल्डन मिस्टीरियस आर्ट है, हार्ट ऑफ फ्लेम है, तू किससे डर रहा है रे बाबा? इतना अच्छा मौका बेकार कर रिया है चप्पड़ गंजू। मैं तेरे को सच्ची सच्ची बता रहा है, अगर तू फर्स्ट जनरेशन के फ्लेम एसेंस को अब्जॉर्ब कर लेता है, तेरी पावर एक्सट्रीम लेवल पर बढ़ेगी और काफी प्योर होगी, I am sure होगी। जो सुनकर जॉन दंग रह जाता है कि क्या वास्तव में लाइफ डिवोरिंग फिंगर के अंदर ऐसी भी कोई पावर है, और क्या गोल्डन टावर की जो गोल्डन मिस्टीरियस आर्ट है उसकी मदद कर पाएगी। जॉन को नहीं पता था क्या मदद कर पाएगा या क्या नहीं, लेकिन ओल्ड जान ने अगर ऐसा कहा था तो ऑब्वियसली वो जॉन की जिंदगी के साथ तो खिलवाड़ नहीं करेंगे, इसलिए जॉन की आंखों में तुरंत ही कमिटेड और आता है। ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है, जॉन तुरंत ही कहता है सीनियर मैं बस उसे चुनना चाहूंगा। और जॉन की आंखें कमिटेड तरीके से एक एनर्जी बॉडी को देखती हैं। जो देखकर ओल्ड मैन कहता है ओए बेवकूफ बेवकूफ है क्या, तू मजाक कर रहा है मुझसे? तुझे पता है वो फर्स्ट जनरेशन के एंसेस्टर का फ्लेम एसेंस है, किसी भी एंसेस्टर की पिछली जनरेशन ने उसे छूने तक की हिम्मत नहीं की, जबकि पिछले जनरेशन के जितने भी लोग इसे अब्जॉर्ब करने के लिए थे सबकी पावर फाइटिंग गॉड लेवल पर पहुंच गई थी, फिर भी उनमें से कोई भी इसे रिफाइन नहीं कर पाया। तुम मात्र सिक्स स्टार डाउमटर लेवल पर हो और ऐसा करना चाहते हो, क्या तुम सच में मरना चाहते हो? ओल्ड मैन यहाँ गुस्सा आ गया होता है जॉन के ऐसे काम से। वो तुरंत ही कहते हैं, क्या आप फ्लेम एसेंस के फायदे और नुकसान नहीं जानते? हालांकि ये एक ब्लेसिंग है, लेकिन अगर आप मेरे फ्लेम एसेंस को ऑब्जर्व करते हैं तो भले ही आप नाइन्थ जनरेशन के हैं, कम से कम आप जिंदा तो रहेंगे, लेकिन अगर तुम यहाँ पे मर जाते हो तो आगे का कल्टीवेशन सब कुछ यहीं खत्म। ओल्ड मैन को ऐसा लग रहा होता है उस एसेंस को चूज करते जॉन की बहुत पक्की। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है सीनियर आप मुझ पर विश्वास कर सकते हैं, मुझे यकीन है। जॉन की आंखों में बिल्कुल कमिटेड हो रहा होता है कि सीनियर बस चाहिए तो चाहिए, अब तो यही लूंगा और यहीं पे लूंगा। जॉन की इंप्रेशन काफी इंटरेस्टिंग होते हैं। ओल्ड मैन थोड़ा सा नाराज था, लेकिन यह भी पहली बार था जब जॉन ने ओल्ड मैन को इतना गुस्से पे देखा था। वो तुरंत ही जॉन को डांटते हुए कहता है, बेवकूफ बच्चे, एक बार फिर से सोच ले, मैं तुझे इस तरीके से मरते हुए नहीं देख सकता। हालांकि तुम इस फ्लेम के प्रेजेंट मास्टर हो, लेकिन मैं इस फ्लेम का पास्ट मास्टर हूँ, इसलिए तुम कुछ भी कहोगे मैं बिल्कुल नहीं मानूंगा। तुम अगर फर्स्ट एंसेस्टर की फ्लेम सोर्स को बस टच भी कर पाए तो मैं तुम्हें अपने हाई लेवल के तीन ट्रेजर दे दूंगा, तुम बस उसे टच करके दिखाओ, अब्जॉर्ब तो तुम छोड़ दो। ओल्ड मैन काफी ज्यादा कंफ्यूज तरीके से कह रहा होता है, जैसे उसे पता हो कि जॉन उसे टच भी नहीं कर पाएगा। साथ ही उसे डर था कि जॉन कहीं इस ऑप्शन को ना चूज करे, इसलिए वो कहता है भाई तू उसे टच ना भी कर, उसे मत छोड़ दे, मेरे ट्रेजर तू रख ले, मैं तीन ट्रेजर देने को तैयार हूँ, मेरे उस फ्लेम को छोड़ दे, उस वाले को। उसे लग रहा था जॉन कभी उसे हैंडल नहीं कर पाएगा, जो सुनकर जॉन भी हैरान होता है। जॉन को बता दे इस ओल्ड मैन के ट्रेजर की कोई भी चीज नॉर्मल तो नहीं हो सकती, और वो जॉन की चॉइस को बदलने के लिए इतना कुछ देने को तैयार है, इसका मतलब है उसे केवल जो यान की टेंशन है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है सीनियर, क्योंकि मैं इसे चुनने की हिम्मत करता हूँ तो मुझे विश्वास है, अगर हम शर्त लगाते हैं तो क्या होगा। जॉन ऐसा कहता है, जो सुनकर ओल्ड मैन काफी कंफ्यूज होकर जॉन को देखता है। जॉन को अपने दिल में ओल्ड मैन की जो इमेज थी अब काफी अच्छी फील होती है कि वास्तव में ये बंदा काफी अच्छा है। जॉन ने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि ये बंदा एक टाइम पे खून का प्यासा मॉन्स्टर होगा। वो तुरंत ही कहता है क्या शर्त लड़के, ये पैसा ऐसा कोई बड़ी चीज नहीं, लाइफ के सामने ये सब मजाक है। मुझे लगता है कि तुम्हारा ये रेइंकार्नेशन है जहां तुम इस लाइफ पे पहुंच भी गए, लेकिन अगर तुम फिर रेइंकार्नेट होते हो तो मुझे नहीं लगता कि अपनी नेक्स्ट लाइफ में तुम यहाँ तक पहुंच पाओगे। इसके अलावा पावर को धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अगर एक बार लाइफ चली गई तो कुछ भी नहीं है। यहाँ तक कि फर्स्ट जनरेशन के फ्लेम के एसेंस में मैं भी आपको प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, इसीलिए लापरवाही से कुछ भी मत करो और वही करो जो तुम अपनी स्ट्रेंथ के अंदर कर सकते हो, सबसे अच्छा होगा। यंग मैन को उतावला नहीं होना चाहिए। ओल्ड मैन जॉन से काफी रिक्वेस्ट करता है, गुस्से में भी डांटता है और मनाने की कोशिश करता है, लेकिन जॉन सिर्फ एक ही चीज कहता है, सीनियर आप मुझ पर कैसे विश्वास कर सकते हैं। जॉन के कमिटेड ऑरे को देखकर ओल्ड मैन को उम्मीद नहीं थी कि ये बंदा लाइफ से इतना ज्यादा फियरलेस है। उसे लग रहा होता है ये बंदा सच में काफी ब्रेव है, जो आगे बढ़कर कुछ भी करने की हिम्मत रखता है। तभी जॉन कहता है चलिए एक ट्राई करते हैं, और ओल्ड मैन और जॉन एक दूसरे को देखते हैं और अपना से लाते हैं। तभी ओल्ड मैन जॉन की तरफ देखते हुए कहता है कितने परसेंट कंफर्म हो तुम?
जो सुनकर जॉन एक पल के लिए रुकता और सिर खुजलाते हुए एम्बेरस होते हुए कहता है, आ, मुझे नहीं पता। ओल्ड मैन जो अभी अभी शांत हुआ था, जॉन के इस जवाब को सुनकर उसका चेहरा लाल हो गया होता है। उसका मन होता है कि जॉन को दे धमक का दे धमक का पीट डाले रुई की तरह। वो तुरंत ही कहता है, मुझे नहीं पता। तो तुम्हें पता क्या है? क्या तुम्हें नहीं पता कि अगर तुम कॉन्फिडेंट नहीं हो और ऐसा करने की हिम्मत करते हो तुम आग के मुंह में कूद रहे हो? जो देखकर जॉन कहता है, हालांकि मुझे नहीं पता मैं कितना परसेंट है कंफर्म हूँ, लेकिन मैं कम से कम गारंटी दे सकता हूँ कि इस फ्लेम के नीचे मैं मरूंगा नहीं। जॉन की बात को सुनकर ओल्ड मैन तुरंत ही भौहें उठाता है, जैसे कि वो हंसना चाहता हो। वो तुरंत ही कहता है, क्या तुम गारंटी के तौर पर अपने extreme peak six star down level की पावर का यूज करना चाहते हो? हाँ। तभी जॉन कहता है, सीनियर मैं हजारों फायर लोटस को अपने पास रख सकता हूँ, मेरे पास उसका एक तरीका है। क्या आपको नहीं लगता था कि ये इम्पॉसिबल है? बट मैंने किया ना। सीनियर आप मुझ पर विश्वास करिए, मुझे उम्मीद है कि मैं इस फ्लेम एसेंस को अब्जॉर्ब नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं निश्चित तौर पर इसके नीचे मरूंगा नहीं, मुझे ये विश्वास है। जो सुनकर ओल्ड मैन हैरान रह जाता है। उसे ये चीज एक्सेप्ट करनी पड़ी थी कि पास्ट में उसे ऐसे कोई भी तरीके नहीं मिले। वो ज्यादा से ज्यादा दस फायर लोटस को रख सकता था, जबकि जॉन ने हजारों को रखा था। दोनों पूरी तरीके से अलग लाइफ थी। वो तुरंत ही कहता है, हमारा जीवन इस पे दाव पे लगा है, हालांकि मैं तुम्हें कुछ ज्यादा नहीं कह सकता। अगर यही तुम्हारा डिसीजन है तो ठीक है। मैं भी सच में इसके बारे में क्यूरियस हूँ कि आप इतना बड़ा प्रॉमिस कैसे कर सकते हैं। हालांकि मैंने तुमसे वादा किया है, मैं तुम्हें अपने ट्रेजर की तीन चीजें दूंगा, तो अगर तुम सक्सेसफुल होते हो या फेल मुझे परवाह नहीं, जब तक तुम जिंदा हो मैं तुम्हें तीन चीजें लेने का वादा करता हूँ। तुम मेरे खजाने से तीन चीजें ले जा सकते हो। आखिरकार ये जॉन की चॉइस थी और वो अब जॉन की चॉइस पे ज्यादा इंटरफेयर नहीं करना चाहता था। जो देखकर जॉन तुरंत कहता, सीनियर आपकी चिंता के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मैं अपना सबसे बेस्ट करूंगा। जॉन जानता था कि ओल्ड मैन का कोई गलत थॉट नहीं है। वो ये सब कर रहा था क्योंकि वो जॉन के लिए थोड़ा सा टेंशन में था, क्योंकि ओल्ड मैन ने भी आखिरकार फ्लेम एसेंस को और उसकी पावर को फील किया, वो अच्छे से इसकी पावर को जानता है। तभी ओल्ड मैन कहता है, ठीक है, क्योंकि आपने अपना मन बना लिया तो मैं केवल आपको ब्लेसिंग दे सकता हूँ। फर्स्ट जनरेशन के एंसेस्टर इसकी भेंट चढ़ गए थे, मुझे उम्मीद है कि तुम कोई चमत्कार कर सकते हो। उसे पता था कि वो जॉन का मन नहीं बदल सकता, इसीलिए अपने मन को बदलकर वो जॉन के लिए एग्री हो जाता है। जो सुनकर जॉन भी अपना सिर हिलाता है और क्रॉस लेग करके बैठ जाता है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही तीन पिल निकालता है, जो कि गोल्डन पिल होती है फ्लेम से बचने वाली, नाइन टर ब्लड कोगुलेशन पिल और मैरो प्रोटेक्टिंग थंडर पिल। तो चलो गाइस, इसके साथ अब ये एपिसोड यहीं पे एंड होगा। नेक्स्ट एपिसोड पे हम फुल इस फ्लेम एसेंस को रिफाइन की देखेंगे, प्रोसीजर क्या क्या होगा क्या नहीं होगा, नेक्स्ट एपिसोड पे ही पता चलेगा। तो bye bye three family, good morning.